राज्य के खाद्य मंत्री अमर्जित भगत बुधवार को राजनन गाउ जिले के प्रवास पर थे इस दरान नगर निगम भिलाई चरोधा में पहुँचकर नौ निर्वाचित महापर और सवपती सहित निर्वाचित पार्षदों से मुलाकात कर उन्हें बधाय दी इस उसर पर निगम आयतु किर्थिमान सिंग राठा और सहित सभी जन प्रतिनी धियों ने खाद्य मंत्री अमर्जित भगत का जो शिला स्वागत किया चतितवड के खाद्य मंत्री अमर्जित भगत भिलाय चरोदा नगर निगम कायले पहुँचे इस मौके पर उन्होंने आम लोगों को राहा देते हुए निगम प्रशासन से कहा कि जिस किसी भी वार्ड में 500 से अधिक आबादी है वहाँ पर एक अतिरिक राशन की दुकान खुलने का निर्देश दिया महापौ निर्मल कोश्रे ने खाद्य मंत्री के समक्ष ये मांग रखी जिस पर खाद्य मंत्री ने ततकाल आदेश गया इससे पहले भिलाय चरोदा महापौर निर्मल कोश्रे ने अपने कायले में खाद्य मंत्री अमर्जित भगत का स्वागत सम्मान किया इस दोरान निगम सभपती कृष्णा चंद्राकर सहीद इमाईसी सदसे और कॉंग्रेस पार्श अद्वा संगठन से जूड़े प्रादिकारी शामिल रहे मंत्री अमर्जित भगत ने महापव निर्मल कोष्रे वा सभपती कृष्णा चंद्राकर को मिठाई खिला कर उनकी महापव वा सभपती निर्वाचन हुने पर बदाई दी इस दोरान उन्होंने मुख्य मंत्री उपेश बगहिल के नयत्रित वाली प्रदेश सरकार की सोच और जनकल्यानकारी योजनाओं के अंधरूप भिलाई चरोदा निगम शेत्र को विकास के मामले में अवल बनाने की बात कही महापव निर्मल कोसरे की मांग पर मंत्री अमजित भगत ने भिलाई चरोदा नगर निगम शेत्र में 500 से अधिक आबादी वाले वाड में अतिरीक्त सरकारी राशन दुकान खुलने के लिए आदेश दिये इसके साथ ही उन्होंने कलेक्टर से चर्चा कर आदेश को सिग्र अमली जामा पराने का निर्देश भी दिया इसके साथ ये एक बड़ी आबादी को राहत मिलेगी महापव निर्मल कोसरे ने कहा कि अधिक आबादी के बाद भी राशन दुकानों की कम संक्या के कारण लोगों को समय पर राशन नहीं मिल पाता है अब ये समस्या नहीं रहेगी नगर निगम के महापवर भाई कोसरे जी को और उनके पूरी टीम को बहुत बहुत बढ़ाई बहुत सुपकामना है कोशरे जी बहुत अच्छे लगन सील मेहनत और करतब बेनिष्ट बेक्तित के बेक्ति हैं लीडर हैं और सब को साथ लेकर के चलेंगे अच्छा विकास करेंगे पहली बार यहां पर इदनी सफलता मिली है उसके लिए मैं यहां के नागरिकों को इस आउसर पर महापर परिशात के सदस्य वनिगम की अधिकारी करवचारी शामिल रहे ग्रेंडेस ये निउस के लिए भिलाईति जरोदा से शैलेंद खरेंगी रिपोर्ट